क्या योधिया पहुचते ही रामलला की मूर्ती बदल गई क्या गर्ब ग्रह में प्रांट प्रतिष्ठा होते ही रामलला की मूर्ती को बदल दिया गया है यह बात खुद कही है मूर्ती बनाने वाले अरुन योगी राज ने अरुन योगी राज का कहना है कि मूर्ती वो मूर प्रान अरुन योगिराज काफी भावों या कहें काफी इमोशनल भी नजर आए दरसल देखें अगर आप तस्वीरों में खुद इन दोनों फोटोस को देखेंगे प्रांड प्रतिष्था से पहले वाली और प्रतिष्था के बाद वाली तो थोड़ा बहुत अंतर आप अरुन योगिराज ने भी मान लिया है अरुन योगिराज का कहना है कि जब राम लला की प्रांड प्रतिष्था खतम हो गई तो उन्होंने अराम से बैठ कर राम लला को देखा और उन्होंने महसूस किया कि वह राम लला नहीं है जो उन्होंने बनाए थे राम लला काफी बदल गए हैं हाला कि कुछ लोगों का कहना है सोचल मेडिया पर की राम लला ने काफी जादा प्रांट प्रतिष्था के वक्त आभूशन पहने थे उन पर लाइटिंग हुई और काफी और चीजों का भी फरक पड़ रहा है जिसकी वजह से राम लला बदते हुए नजर आ र बाइस जन्वरी को राम लला की प्रांट प्रतिष्था की गए जिसके बाद हर कोई राम लला की मूर्ती को देखता ही रहे गया और फिर सबके मन में सवाल उठा कि आखिर ये मूर्ती बनाएं किसने हैं तो फिर नाम सामने आता है अरुन योगिराज का कि ये मूर्ती और साथी साथ इस बात को कहते हुए काफी इमोशनल भी नजर आए दरसल बुद्वार को वह मैसूर अपने घर पहुचे और मैसूर में उनका काफी भव्य स्वाधवी किया गया हर तरफ चर्चा केवल एक ही इंसान की है वह है अरुन योगिराज अरुन योगिराज से जि कुछ बहुत भावुक उन्हें फील हो रहा है यह सारी बाते उन्होंने एक अपने इंट्रिव्यू में कही उन्होंने कहा कि उन्हें नहीं लग रहा कि यह काम उन्होंने खुद किया है उन्हें ऐसा लग रहा है कि यह काम भगवान ने उनसे करवाया है तो यह तो बात रह सकते हैं तो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बता है और इसी तरह जुड़े रहे हैं यूज बुक के साथ